इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ friends कि आप दोस्तों itel vision 3 के मोबाइल फ़ोन में fingerprint lock आप कैसे लगा सकते हैं मतलब fingerprint lock आप कैसे सेट कर सकते हैं। तो ये जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक लास्ट तक देखिएगा। चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब करिएगा, पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक करिएगा। इसके लिए आपको जाना है itel vision 3 mobile phone के सेटिंग में। सेटिंग में जाकर नीचे आना है। नीचे आने पर आपको यहाँ सिक्योरिटी का ऑप्शन दिखता है, सिक्योरिटी पर क्लिक करना है और उसके बाद इसमें आपको नीचे आना होगा। तो नीचे आने पर आपको यहाँ fingerprint का ऑप्शन मिलता है, fingerprint पर क्लिक करना है। अब देखिए दोस्तों, जो आपके मोबाइल फ़ोन में लॉक सेट होगा तो वो लॉक मांगा जाएगा, तो वो लॉक आपको यहाँ पर डाल देना है। लॉक डाल देंगे तो आपको यहाँ नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको फिंगर को आपको वेरीफाई कराने का ऑप्शन आ जाएगा। तो दोस्तों अगर आपके मोबाइल में लॉक सेट है तब तो इस तरीके से आपको दोस्तों फिंगर वेरीफाई कराने का ऑप्शन आ जाएगा। लेकिन मान लीजिए कि अगर आपके मोबाइल में कोई सा भी लॉक सेट नहीं है, तो अगर आपके मोबाइल में पहले से कोई सा भी लॉक सेट नहीं होगा तो जब आप सिक्योरिटी में आकर नीचे fingerprint पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए एक स्क्रीन लॉक सेट करने के लिए कहा जाएगा, मतलब एक लॉक लगाने के लिए कहा जाएगा। तो आप पैटर्न, पिन या पासवर्ड कोई सा भी लॉक लगा सकते हैं। जैसे जैसे चलिए मैं यहाँ पर पैटर्न सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर एक पैटर्न को ड्रॉ करेंगे, नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, कंफर्म करने के लिए फिर ड्रॉ करके नेक्स्ट पर क्लिक करके डन पर क्लिक कर देंगे तो हमारे फ़ोन में पैटर्न सेट हो जाएगा। अब देखिए लॉक सेट हो जाने के बाद आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब देखिए आपको अपने ये आप, आपका ये जो मोबाइल फ़ोन का सेंसर होता है, इससे आपको अपने फिंगर को वेरीफाई जो है आपको कराते जाना है। चलिए मैं यहाँ पर वेरीफाई कराते जाता हूँ। तो आपको अपने तो आपको अपने पूरे फिंगर को यहाँ पर बिल्कुल सही तरीके से देना है दोस्तों, इस तरीके से डेडिकेट करा। जब दोस्तों आपका पूरा पूरा फिंगर ये वेरीफाई कर लेगा, उसके बाद आपको ये, या, इसके बाद आपको यहाँ डन का ऑप्शन मिलता है, डन पर आप क्लिक करेंगे, आपके फ़ोन में fingerprint lock सेट हो जाएगा। सेट हो जाने का फ़ायदा देखिए क्या मिलता है कि जब आपका मोबाइल लॉक रहेगा तो जैसे ही आप अपने फिंगर को फ़ोन के सेंसर पर टच करेंगे तो देखिए आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा, फिंगर टच कराते हैं। इस तरीके से आप fingerprint lock सेट कर सकते हैं itel vision 3 में। वीडियो पसंद आया है लाइक करके चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा।